असलावलेकूं मेरी यूटूब की फैमिली आज मैं आपके सामने बर्गर की रेसिपी शेयर करने वाली है ये रेसिपी सबको पसंद आएंगी बच्चों को भी और बड़े भी से पसंद करेंगे आप इसे ट्राइ करें ये बहुत मज़ेगी बनती है चलो अभी हम इस्टार्ट करते है एक बड़ा प्यास बारिक कटा हुआ चार से पांच फ्लस्टिन की कली बारिक कटी ले आदा चमच काली मिर्ची का बॉडर आदा चमच चाट मसाला एक चमच नमक आदा चमच चली फ्लेक्स और दो ब्रेट के स्लाइज आदा चमच गरब मसाले का पॉडर आदा चमच जिरे का पॉडर आदा गिलो चिकन बॉन लिस अभी हम चिकन को पीस हैंगे और इसको बार इक सा खीमा बनाएंगे टीकन एट करेंगे नमक और ब्रेट के चोटे पीस करें उस सब को पीस लेंगे इसको अच्छी तरह बारिक साफ हीमा बना लेंगे अब इसमें कटी भी प्यास शामिल करेंगे इसे मोटा पीस ना इसको बारिक ने करेंगे अब हमारा चिकन का फीम आते लिए रहे हैं अब कुछ मसाले एट करेंगे कटा हुआ लस्तक काडी मिर्ची का पौडर जीडे का पौडर गरम मसाले का पौडर और चाट मसाले का पौडर और चिल्डी फ्लेक्स एट करेंगे यह मसाले को अच्छी तरह फीमे में मिक्स करेंगे और दो चोटे चमच कुकी गॉली अब इसके हम कबाब बनाएंगे और इसको कबाब का शेप देंगे इसे अच्छी तरह तरह दबाकर पत्ले पत्ले कबाब बनाना है। अच्छी जितना दबा सकते हो तना दबा, पत्तिला बनना चाहिए। अब गयास के ओपर पेन रखेंगे। पैन में 2 चमचा ओयल डालना ही। ज्यादी ओयल में इस फराई नहीं करना हाई बस अब शैलो फराई करना ही। और दो से तीन मिलिट तक हम कबाब को फ्राइ करेंगे और ग्यास को हमें सुलो रखना है ज्यादा फासली करना है सुलो पर इसको पकाएंगे अब इसको पल्ठी करके अब हम इसे और दो से तीन मिलिट इसको पकाएंगे इसको बस ऐसी पकाएंगे और इसका कलर लाइट ब्राउन आना चाहिए बस हलका सा कलर आना चाहिए अब हमारे कबाब रेडी है बर्गर वराने के लिए अब बन को हम दो हिस्सों में काट लेंगे और उसके उपर टमाटर केचप लगाएंगे अबर इक चीज का सिलाइस और उसके ऊपर कबाब आपके पास जो भी सलाथ के पते हैं पत्ता पाटर और प्यास आपकी मर्जी आप ज्यादा भी रख सकते हैं भी चीज का स्लाइस मेरे पास यही सॉस थैसले मैंने इसको यूज करिए आपके पास जो भी सॉस होंगा आप यूज करो और इसके वापर मैंने चिली माहिनीज चिली और गार्लिक का मैंने इस यूज की आपके पास सिंपल भी साधा भी होंगा तो आप उसे यूज कर सकते हैं उससे भी बड़े मज़े के बनेंगे हमारा परगर रेडियो हो चुका है आप इसे ट्राइ कीजिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत पूलना पूला हफीज फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ